तो पिछले एपिसोड में हमने देखा क्लैन कंपटीशन में यूनफे के चैलेंज करने पर ग्रीन क्लाउड सेक्ट का एक स्टूडेंट आकर उनसे फाइट करता है, पर वो जीत नहीं पाता। तो यंग मास्टर आकर उस फाइट को कंटिन्यू करते हैं, पर वो भी घायल हो गए थे, जहां लिन आकर यूनफे से फाइट करता है और वो उसे काफी ज्यादा कड़ी टक्कर दे रहा था, पर लास्ट में वो यूनफे के एक अटैक से थोड़ा सा घायल हो जाता है। इस एपिसोड की स्टार्टिंग में दिखाया जाता है कि लिन यूनफे से कह रहा था कि क्या तुम सच में एक स्ट्रॉन्ग स्टूडेंट हो, क्योंकि जो मेथड तुम यूज कर रहे हो देख के लगता नहीं है कि तुम मुझे हरा पाओगे। तो ये सुनने के बाद तो यूनफे इतना ज्यादा गुस्सा हो जाता है कि लगता है बच्चे तुझे रियल पावर दिखानी पड़ेगी, और फिर वो अपनी पावर को रिलीज करके हैंड फाइट करनी स्टार्ट कर देता है, जहां एक बार तो वो लिन को धकेल चुका था, पर लिन फिर से उठ खड़ा होकर उसके साथ फाइट करने लगता है और यहाँ उन दोनों के हैंड मूव्स टकराने के बाद एक बड़ा सा ब्लास्ट भी हुआ था, जिसे देखकर तो आसपास के सभी सेक्ट वाले काफी ज्यादा शौक हो जाते हैं। लॉर्ड बाइशी भी ये सब देख रही थी। इधर पर्पल क्लाउड सेक्ट से एक स्टूडेंट यूनफे को उसकी स्वॉर्ड दे देता है फाइट करने के लिए, जिसे लेने के बाद वो कह रहा था कि अब देखते हैं तुम कितनी देर तक टिकते हो। लिन भी कहाँ कम था, वो भी अपनी स्वॉर्ड निकाल के अपनी पावर को रिलीज करने लगता है और यहाँ भी जबरदस्त फाइट करने के बाद वो उसे घायल कर देता है। इससे पहले कि वो उस पर स्वॉर्ड से अटैक करके मार डालता, पर्पल क्लाउड सेक्ट के एल्डर लियो वहाँ आ जाते हैं लिन को रोकने के लिए उस पर अटैक करने, पर लिन तो उनके अटैक को भी आराम से संभाल रहा था। ये देखने के बाद एल्डर अपने मैजिक हैंड का यूज करते हैं। यहाँ भी लिन से उनकी जबरदस्त फाइट होती है, जहाँ लिन पीछे हट गया था। ये देख के तो ग्रीन क्लाउड सेक्ट के एल्डर भी काफी ज्यादा गुस्सा हो जाते हैं और वो भी लिन को बचाने के लिए फाइट में ज्वाइन करने वाले थे, पर तभी वहाँ दूसरे सेक्ट के एल्डर आकर उन्हें रोकते हुए कहते हैं कि आप इस फाइट को ज्वाइन नहीं कर सकते, ये फाइट यंगर जनरेशन के बीच में है तो उन्हें निपटाने देते हैं। जिसपे एल्डर चिढ़ते हुए कहते हैं कि एल्डर लियो ने तुरंत एक्शन लिया, तुम्हें वो नजर नहीं आ रहा, तो ये मैटर बच्चों का कैसे हो सकता है, मुझे फाइट करने जाने दो। पर वो उन्हें रोक रहे थे तो एल्डर समझ जाते हैं कि ये इन दोनों की मिली भगत है, जिस बात से तो वो इतना ज्यादा गुस्सा हो जाते हैं कि दोनों फाइट करने के लिए रेडी हो गए थे। इधर लिन को एल्डर लियो से फाइट करता हुआ देखकर उनकी हेल्प करने के लिए शिंग अरीना में जंप करता है। ये देखने के बाद श्वान सेक्ट के यंग मास्टर भी जंप करके उसे रोकने लगते हैं, पर शिंग कह रहा था कि तुम तो हमारे साथ हो ना, फिर इसका साथ क्यों दे रहे हो। जिसपे यंग मास्टर कहते हैं कि मैंने साथ देने का कहा था, ये नहीं कहा था कि हर गलत डिसीजन में सपोर्ट करूंगा, तुम तो अपनी लाइन ही क्रॉस किए जा रहे हो, इसलिए अगर फाइट करनी है तो मुझसे करो। तो वो दोनों भी फाइट करने के लिए रेडी हो जाते हैं। वैसे दूसरी तरफ लिन यून एल्डर लियो के साथ फाइट करते हुए ब्रेक थ्रू कर लेता है। ये देखकर तो एल्डर और ज्यादा शॉक हो जाते हैं और फिर वो अपनी पावर को और बढ़ा देते हैं, जिससे लिन अपने बर्निंग फ्लावर टेक्निक का यूज कर रहा था और वो मल्टीपल स्वॉर्ड से एल्डर पे अटैक करता है। इस अटैक की वजह से एल्डर काफी ज्यादा घायल हो गए थे। वैसे सालों पहले ये बर्निंग फ्लावर टेक्निक कहीं गायब हो गई थी और इस बार इसे लिन को परफॉर्म करते हुए देखकर सब लोग शॉक हो जाते हैं और वो ये सोच रहे थे कि ये टेक्निक गायब होने के बाद लिन ने कैसे सीखी। दूसरी तरफ एल्डर तो इतने ज्यादा गुस्सा हो जाते हैं कि अब तो लिन को जान से मारने वाले थे, पर तभी वहाँ लॉर्ड बाइशी बीच में आकर उन दोनों के अटैक को रोक लेती है। वैसे यहाँ बाइशी एल्डर लियो को काफी ज्यादा सुना देती है कि आप यंग जनरेशन की फाइट में कैसे शामिल हो सकते हैं। तो इस बात पे एल्डर लियो ने सॉरी कह रहे थे। इसके बाद लॉर्ड बाइशी सबको फाइट रोकने को कहती है, जिससे सब उनकी बात मानते हुए शांत हो जाते हैं। इसके बाद वो एक एक करके सभी सेक्ट से पूछ रही थी कि क्या अब भी किसी को किंगवान सेक्ट को चैलेंज करना है लिन से फाइट करने के लिए, जिसपे शिंग कहता है कि एल्डर लियो तो घायल हो गए, अब किसकी हिम्मत होगी।
इससे फाइट करके देखे। शुआन यंग सेक्ट के मास्टर भी मना कर देते हैं फाइट करने से। इसके बाद लॉर्ड बाईशी एल्डर लियो से पूछती है कि क्या वो अभी फाइट कंटिन्यू करना चाहते हैं, पर एल्डर लियो को पता था कि अब अगर वो फाइट कंटिन्यू करेंगे तो वो और ज्यादा घायल हो जाएंगे, तो वो भी मना कर देते हैं। जिसके बाद लॉर्ड बाईशी अनाउंसमेंट करती है कि जो ग्रैंड प्राइज मिलने वाला है वो जाता है ग्रीन क्लाउड सेक्ट को, क्योंकि लिन विनर बन चुका है, जिससे तो ग्रीन क्लाउड सेक्ट काफी ज्यादा खुश हो जाते हैं। अपने सेक्ट वापस लौटने के बाद लिन को युआन दिखता है एक पिलर से बंधा हुआ। जब वो उसे रेस्क्यू करता है तो उसे पता लगा था कि युआन के सारी मेरिडियंस को किसी ने तोड़ दिया है और युआन के पास पड़े लेटर को पढ़ने के बाद तो लिन को पता लग जाता है कि ये काम किसका है, जिसके बाद तो लिन काफी ज्यादा गुस्सा हो गया था। यहाँ युआन को होश आने के बाद वो उसे ओल्ड डोंग के बारे में बताता है। लिन उसे रेस्ट करने का बोलकर उसे यंग मास्टर के हवाले करके ओल्ड डोंग को देखने अंदर जाता है, जहाँ उनकी लाश देखने के बाद लिन को तो और ज्यादा गुस्सा आ रहा था। इसके बाद वो ओल्ड डोंग के बताए हुए जगह पर गड्ढा खोदने लगता है ताकि वो उन्हें दफना सके। वैसे यहाँ लिन काफी ज्यादा सैड था, पर गड्ढा खोदते हुए उसे एक लेटर मिलता है, जिसे पढ़ने के बाद लिन को पता लगता है कि ओल्ड डोंग ने उसके लिए इसमें मैसेज छोड़ा है, जिसमें वो कह रहे थे कि अगर तुम ये लेटर पढ़ रहे हो इसका मतलब मैं मर चुका हूँ, तो मेरे बारे में ज्यादा उदास होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं ऑलरेडी अपनी लाइफ को अच्छे से जी चुका हूँ और इस लाइफ में मुझे तुम्हारे सेक्ट के पूर्वज से बात करने का मौका मिला, ये बड़े सौभाग्य की बात थी। और इसके बाद वो बताते हैं कि काफी सालों पहले मैं तुम्हारे सेक्ट के पूर्वज जिन्होंने तुम्हारे सेक्ट को बनाया था उनसे मिल चुका हूँ। असल में तुम्हारा ये जो सेक्ट है ना, ग्रीन क्लाउड सेक्ट, ये पहले किन डायनेस्टी में बहुत फेमस हुआ करता था। तो तुम्हारे पूर्वज उस सेक्ट को बनाने के बाद वर्ल्ड टूर पे निकल गए थे, जहां उनकी मुलाकात मुझसे हो गई थी। और इसके बाद धीरे धीरे वो दोनों दोस्त बन गए। और आज से ठीक तीस साल पहले जब वो हाई स्पिरिट की पीक पर थे तो वो ग्रेट किन डायनेस्टी के साउथर्न एम्परर में गए थे, वहाँ के टॉम में कुछ खजाने ढूंढने, पर वहाँ तो ऑलरेडी लूटमार मची हुई थी। जैसे तैसे तो उन दोनों को एक वुडन स्वॉर्ड और एक स्क्रोल मिला, पर इसकी वजह से वो पूर्वज काफी ज्यादा घायल हो गए थे और कुछ दिनों बाद उनकी जान चली गई। पर मरने से पहले उन्होंने इस वुडन स्वॉर्ड को अपने सेक्ट पहुंचाने को कह दिया। तो इस तरह हमारे old Dong green cloud sect आए इस स्वॉर्ड को देने और वो काफी ज्यादा घायल थे तो वहीं रुक गए। पर ये स्वॉर्ड वुडन स्वॉर्ड होने की वजह से कोई इसकी मिस्ट्री सॉल्व नहीं कर पाया और ये एक ट्रैश की तरह उनके सेक्ट में पड़ी रही। दूसरी तरफ ओल्ड डोंग को जो स्क्रॉल मिला था वो उसकी मिस्ट्री सॉल्व करने लग गए, पर दस साल की कल्टीवेशन के बाद भी वो उस मिस्ट्री को सॉल्व नहीं कर पाए, बल्कि कुछ डीमन से फाइट करते हुए उनकी इनर सोल डिस्ट्रॉय हो गई, जिसके बाद वो समझ गए कि आज के बाद वो कल्टीवेशन की दुनिया में कदम नहीं रख सकते। पर लिनियन के पास वो दोनों चीजें देखकर ओल्ड डोंग समझ गए थे कि लिनियन काफी ज्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पर्सन है, जिसका फ्यूचर काफी ज्यादा ब्राइट है, तो वो उसे और ज्यादा मेहनत करने को कहते हैं। यहाँ ओल्ड डोंग के लेटर को पढ़ने के बाद लिन को उसकी बॉडी पे लगे हुए सील के बारे में भी पता लगता है। तब तक वहाँ यंग मास्टर पहुंच गए थे, जो लिन को बताते हैं कि उन्होंने इस केस की इन्वेस्टिगेशन कराई है और उन्हें पता लग गया है कि ये किसने कराया है, पर वो इतने ज्यादा स्ट्रॉन्ग है कि इस केस से काफी इजीली निकल जाएंगे, तो लिन को पेशेंट रखना होगा। लिन कहता है कि वो बेवकूफ नहीं है, वो इस सिचुएशन को अपने हिसाब से हैंडल करेगा, पर साथ ही वो उस वांग निंग को छोड़ेगा नहीं। यहाँ लिन यंग मास्टर को थैंक यू बोलता है उनकी इतनी हेल्प करने को, पर वो आगे से उन्हें किसी मुसीबत में नहीं डालना चाहता, इसलिए सेक्ट छोड़ के जाना चाहता था। यंग मास्टर को पहले से ही पता था कि लिन जाने वाला है, इसलिए वो उसे कहते हैं कि मैं तुम्हें रोकूंगा नहीं, पर अगर उसे कभी भी किसी भी चीज की दिक्कत हुई तो वो वापस यहाँ आ सकता है। ये बात सुन के लिन को काफी ज्यादा हौसला मिलता है और इसी के साथ हमारा ये वाला एपिसोड हो जाता है खत्म।